दोस्तों, आज हमारा क्वेश्चन है find the place value and the face value of the underline digit. जो हमारे अंडरलाइन डिजिट है इसके हमें क्या निकालना है, place value and face value. तो पहले हम निकालेंगे प्लेस वैल्यू, ठीक है। हमारी क्या होगी पहले प्लेस वैल्यू और फिर हम निकालेंगे फेस वैल्यू। तो प्लेस वैल्यू क्या होगी, वन टेन हंड्रेड, सेवन किसमें, हंड्रेड की पोजीशन में, और इसकी वैल्यू कितनी होगी, इंटू हंड्रेड कर दो तो कितना हो जाएगी इसकी प्लेस वैल्यू, सेवन हंड्रेड हो जाएगी। इसकी प्लेस वैल्यू कितनी हो जाएगी, हंड्रेड, क्योंकि किस पोजीशन में, हंड्रेड की पोजीशन में, तो हमने लिखा सेवन, और क्या है, हंड्रेड है, इंटू हंड्रेड होगा, सेवन हंड्रेड की क्या होगी, प्लेस वैल्यू होगी। और फेस वैल्यू तो इसकी कैसे दिख रहा है, सेवन की तरफ दिखता है, फेस वैल्यू सेवन होगी। ऐसे हम देखेंगे one ten hundred thousand, two की प्लेस वैल्यू, <clears throat> टू कौन सी प्लेस पे है, थाउजेंड पे, तो हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे वन थाउजेंड से, ठीक है। तो इसकी प्लेस वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू थाउजेंड, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, थाउजेंड, इसकी प्लेस कितनी है, थाउजेंड है, और वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, टू थाउजेंड हो जाएगी, ठीक है। और फेस वैल्यू तो हमारी टू ही रहेगी, फेस वैल्यू क्या रहेगी, टू ही रहेगी। अब यहाँ फिर one tens hundred by six कुछ पोजीशन में, हंड्रेड की पोजीशन में, तो इंटू हंड्रेड हो जाएगा। इसकी प्लेस वैल्यू क्या बन रही, वैल्यू क्या बन रही इसकी, सिक्स हंड्रेड बन रही, कितनी बन रही, सिक्स हंड्रेड, ठीक है। ये पोजीशन इसकी हंड्रेड है और वैल्यू क्या है, सिक्स हंड्रेड है, तो ये इसकी फेस वैल्यू तो ये कैसे दिखाई देता, सिक्स तो सिक्स ही रहेगा। ऐसे हम यहाँ देखेंगे one tens hundred thousand ten thousand, eight की प्लेस क्या है, टेन थाउजेंड की है, और वैल्यू इसकी कितनी है, टेन थाउजेंड इंटू टेन थाउजेंड से होगी। इसकी प्लेस वैल्यू कितनी हो जाएगी, एट एट्टी थाउजेंड हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, eighty thousand. One ten hundred thousand ten thousand, eighty thousand हो जाएगी, और फेस वैल्यू तो सेम रहेगी एट, ठीक है। ऐसे यहाँ देखेंगे फोर, ठीक है, और इंटू क्या है, टेंस में, तो टेन, प्लेस वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर्टी, और फेस वैल्यू फोर। तो इस ढंग से हम place value and face value निकाल सकते हैं। तो थैंक यू।